शरीर के अनचाहे बालों को लेकर हम महिलाएं बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं और इसका परमानेंट इलाज खोजती हैं कि कोई ऐसा तरीका मिल जाए जिससे कि अनचाहे बालों से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाए। और उसके लिए बहुत सारा वीडियो देखते हैं, होम रेमेडीज का यूज करते हैं, लेकिन मन चाहा रिजल्ट नहीं मिलता है। तो अगर आप भी बिना वैक्सिंग, रेजर या शेविंग के अपने फेस के या तो शरीर के अनचाहे बालों से परमानेंटली छुटकारा पाना चाहती हैं तो आज का वीडियो आपके बड़े काम आने वाला है। इस तरीके से अनचाहे बालों को हटाएंगी तो दोबारा से उसकी ग्रोथ ना के बराबर होगी और आपका स्किन काला भी नहीं पड़ेगा, आपके फेस पे दाना भी नहीं निकलेगा। इस रेमेडी के थ्रू आप शरीर के अनचाहे बालों को घर पे साफ कर सकती हैं बिना दर्द के। जी हाँ, शरीर के अनचाहे बालों को जब हम साफ करते हैं या तो थ्रेडिंग कराते हैं या तो वैक्सिंग, तो काफ़ी ज़्यादा पेनफुल होता है, पर इस तरीके से हटाएंगे तो बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए फ्रेंड चलिए किचन में इसे देख लेते हैं कि किस तरीके से बनाना है, कैसे लगाना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आज का वीडियो बड़े ही कमाल का होने वाला है, रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट देगा। यूज किया हुआ नुस्खा है। अगर आपके शरीर पे कितना भी मोटा तीखा बाल है, या तो फेस पे है या तो हाथ पैर पे है, आप कहीं भी इस रेमेडी के थ्रू अनचाहे बालों को हटा सकती हैं। तो इसे बनाने के लिए आपको एक पतीला ले लेना है। इसमें आपको ऐड कर देना है आधा ग्लास दूध। आप कच्चा भी दूध ले सकते हैं, उबला भी दूध, मतलब कि इसे हमें गर्म ही करना है। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर देना है और स्पून से चलाते रहना है। अब इसमें क्या आपको मिक्स करना है, कैसे बनाना है, उससे पहले आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ। आप लोग के लिए मैं बहुत मेहनत करती हूँ, अच्छी से अच्छी वीडियो शेयर करती हूँ, तो प्लीज़ अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो दूध में उबाल आ गया है फ्रेंड। अब इसमें आपको ऐड कर देना है फ्रेंड दो चम्मच चीनी। जी हाँ, आप लोग जो चाय बनाने में, कॉफ़ी बनाने में यूज करते हैं, उस चीनी में से आप दो चम्मच ले लीजिएगा। आधा ग्लास दूध है प्लस उसमें दो चम्मच आपको चीनी डाल देना है, ठीक है। इतना कमाल का होम रेमेडी है, हाथ पैर के बाल को भी ये साफ कर देता है। पर इसे बनाने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड। स्पून से चलाते रहिएगा ताकि जो चीनी है अच्छे से इसमें घुल जाए। अब इसमें आपको ऐड कर देना है फ्रेंड आधा चम्मच कोकोनट ऑयल। जी हाँ, नारियल का तेल भी ले सकते हैं या तो आप सरसों का तेल जो मस्टर्ड ऑयल होता है उसमें से भी आप ले सकते हैं। जो आपके पास आराम से ऑयल मिल जाए उसमें से आप आधा चम्मच ले सकते हैं, पर मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल का यूज कर रही हूँ। तो आधा चम्मच कोकोनट ऑयल डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे पकाना है। तो फाइनली फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं उतना सारा दूध था लेकिन ये पूरी तरह से जल गया है। तीन से चार चम्मच दूध ही बचा है। तो इसी तरीके से आपको भी अच्छे से पका लेना है। जो चीनी था पूरी तरह से इसमें घुल करके एक चाशनी की तरह बन गया है।
और जब आप अपने फेस पे, हाथ पैर पे इसे लगाएंगे तो पूरी तरह से स्किन को पकड़ लेगा। तो दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं फ्रेंड। अब इसमें आपको क्या डालना है, इसमें आपको ऐड कर देना है एक चम्मच भर के शहद। अगर आपके स्किन को शहद नहीं सूट करता है तो यहाँ पर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन फेस के anchahe बालों को हटाने के लिए शहद का काफ़ी ज़्यादा रोल है, तो यूज ज़रूर करिएगा। अगर आपकी स्किन को सूट करता हो तो कम मात्रा में ही डालिएगा, लेकिन डालिएगा ज़रूर। बहुत सारी महिलाओं के फेस पे कुछ ज़्यादा ही बाल की समस्या होती है, ओठों के आसपास या तो दोनों तरफ साइड में, हाथ पैर पे भी बहुत ज़्यादा बाल की समस्या होती है, जो कि देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो फ्रेंड, आपके शरीर पे anchahe Baal है, या तो फेस पे है या तो हाथ पैर पे है, तो उसको अगर आप हटवाना चाहती हैं तो पार्लर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। होम रेमेडी के थ्रू आप घर पे anchahe बालों को साफ कर सकती हैं। इससे क्या होगा कि आपका स्किन डार्क भी नहीं होगा, दाना भी नहीं निकलेगा। अक्सर क्या होता है कि जब भी वैक्सिंग कराते हैं तो फेस पे या तो हाथ पैर पे दाना की समस्या हो जाती है और तीन चार दिन के बाद वो अपने आप ठीक हो जाता है, लेकिन दाना ज़रूर निकलता है। तो ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होगा अगर आप इस तरीके से anchahe बालों को साफ करेंगी तो। अब इसका घोल तैयार करने के लिए फ्रेंड आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डाल देना है गेहूं का आटा। जी हाँ, जो आप सभी के घर में रोटियां बनता है इजीली मिल जाएगा। वो काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा होता है, जब वो पानी में पड़ता है तो बहुत ज़्यादा स्टिकी हो जाता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे गेहूं का आटा ले रही हूँ। आप इसके जगह पे बेसन भी ले सकते हैं या तो मसूर का पाउडर भी ले सकते हैं। तो उतना ही आटा आप डालिएगा जितना में कि एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए। ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है। तो स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंड। उसके बाद से इसे आपको दो से तीन मिनट के लिए रख देना है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए, जो गेहूं का आटा है अच्छे से फूल जाए। तो तुरंत अप्लाई नहीं करना है, इसे मिक्स करके आपको दो से तीन मिनट के लिए रख देना है। इस पेस्ट को लगाने से पहले आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। तो या तो गुलाब जल से क्लीन कर सकते हैं या तो कच्चे दूध से, लेकिन फेस को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। पोर्स क्लीन रहेगा तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसे मैं अपने पूरे फेस पे अप्लाई करूंगी और इसे लगा करके हल्के हाथ से मसाज करना है अपोजिट डायरेक्शन में। एक एक स्टेप आप लोग को दिखा रही हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे इस रेमेडी को लेकर के। अगर कोई भी क्वेश्चन आप लोग को पूछना है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बहुत सारी मेरी बहनें ऐसी हैं, उनके शरीर पे, फेस पे पहले बाल नहीं था, क्योंकि ऐसा भी कमेंट आता है कि पहले मेरे शरीर पे बाल नहीं था लेकिन अब बहुत ज़्यादा बाल की समस्या हो गई है, अपने आप बाल निकल रहा है। तो देखिए फ्रेंड, ये कोई स्किन प्रॉब्लम नहीं है, हार्मोन्स के वजह से फेस पे, शरीर पे बाल निकलता है। तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, आप इसे घर पे ठीक कर सकती हैं। घर पे होम रेमेडी के थ्रू anchahe बालों को हटा सकती हैं। पर एक गलती मत करिएगा, दिल से रिक्वेस्ट कर रही हूँ, पार्लर मत जाइएगा, क्योंकि स्किन को लूज भी कर देगा, काला भी कर देगा और आप अपने उम्र से बड़े भी दिखेंगी। तो कभी भी पार्लर जाने की गलती मत करिएगा, आप लोग से रिक्वेस्ट कर रही हूँ। आप लोग के लिए इतना अच्छा अच्छा होम रेमेडी मैं शेयर करती हूँ, तो अगर anchahe बालों से परेशान हैं तो मेरे होम रेमेडी को आप यूज करिए, काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा।
तो इसे पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना है, लगा करके इसे हल्के हाथ से मसाज करके इसे आपको छोड़ देना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड किस तरीके से मसाज मैं कर रही हूँ, बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में। इस तरीके से मसाज करने से क्या होगा कि जो facial hair का जड़ है वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा, उसमें फंस जाएगा और जब इसे हम क्लीन करेंगे तो काफ़ी सारा बाल एक बार में साफ भी हो जाएगा। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा चिपचिपा हो गया है। तो आप लोग सोच सकते हैं कि इसे फेस पे लगाने के बाद कितना अच्छा रिजल्ट आपको देगा। चेहरे के अनचाहे बाल पूरी तरह से खूबसूरती को कम कर देता है और इसका परमानेंट इलाज हम खोजते हैं, लेकिन बहुत तरीका अपनाते हैं, होम रेमेडीज का यूज करते हैं, लेकिन मन चाहा रिजल्ट नहीं मिलता है। उसके बाद से मन बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है। तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है फ्रेंड, मेरे वीडियो को देखिए, मेरे होम रेमेडीज़ को यूज करिए, काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसे लगा करके मैं आधा घंटा के लिए छोड़ दी थी और ये पूरी तरह से स्किन पे चिपक गया है। तो इसे क्लीन कैसे करना है, एक गीली हैंकी ले लीजिए और इस तरीके से अपोजिट डायरेक्शन में आपको क्लीन करना है। वीडियो में आप लोग देख सकते हैं, एक एक स्टेप आप लोग को दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से फेस को क्लीन करने के बाद ठंडे पानी से धुल लीजिएगा पूरे फेस को, या तो गुलाब जल या तो एलोवेरा जेल जरूर लगाइएगा। बर्फ़ अगर आपके पास है तो बर्फ़ का भी यूज करिएगा, उससे क्या होगा कि पोर्स टाइट होगा, काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट देगा। एक बार में काफ़ी सारा बाल साफ भी कर देगा। किस तरीके से मैं क्लीन कर रही हूँ आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ फ्रेंड, ट्राई आप लोग ज़रूर करिएगा। चाहे आप एक टीनेजर गर्ल ही क्यों ना हो, तब भी आप इस रेमेडीज़ को यूज कर सकती हैं। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपकी स्किन को ये नुकसान करेगा। फ्रेंड अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आपको किस टॉपिक पर वीडियो देखना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। चाहे आपका एज जो भी है, फेस के अनचाहे बालों से परेशान है तो इस रेमेडी को मेरे कहने पे एक बार यूज जरूर करिएगा, पर बनाने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो को देख रहे हैं तो यूज जरूर करिएगा, काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट देगा। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ फ्रेंड कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि शादियों का सीजन चल रहा है और अपने आप को खूबसूरत दिखाने के लिए हम बहुत मेहनत करते हैं। पार्लर जाते हैं, जाकर थ्रेडिंग करा लेंगे, फेशियल करा लेंगे, पर बहुत सारा पैसा भी खर्चा होता है, टाइम भी लगता है। अगर आपके पास टाइम नहीं है पार्लर जाने तो इस रेमेडी को आप यूज करिएगा मेरे बताए हुए तरीके से, काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट देगा। फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा सा रिजल्ट आया।